हेलो अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग एकदम सही से होंगे। और AMU B. Tech का पेपर आपने दिया है, है ना, उसका Answer key है ना AMU ने रिलीज़ कर दिया है। आ, तो सबसे पहला सवाल जो बच्चे मेरे को फ़ोन कर करके या फिर व्हाट्सअप करके तंग कर रहे हैं वो ये है कि सर ये AMU के Answer key में इतनी सारी गलतियाँ क्यों हैं, है ना। बिल्कुल, बहुत सारे आंसर ऐसे हैं जो क्लेम किए जा सकते हैं। मैथ्स का तो खासकर लगता है उन्होंने किसी और पेपर का Answer key डाल दिया। मैं जैसे मिला रहा था करीबन 10-12 सवाल के आंसर सही दिखे हैं, ठीक है, और बाकी सवाल के गलत है। तो मैं सोच रहा था कि एक क्लेम वाले वीडियो बना दूं, जैसा कि मैंने 11th Entrance के लिए बनाया था ना कि कौन-कौन से सवाल हम क्लेम कर सकते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा सवाल क्लेम करने वाले दिख गए मेरे को, तो उस चक्कर में मैंने कहा कि नहीं पहले रुक जाएं, अभी ना ये क्लेम वाले सवाल का मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा आपको, ठीक है। तो उससे पहले मैं आपको ये ना Cut off के बारे में ना, क्योंकि Cut off बहुत जनरल सवाल होता है, जैसे बच्चा पेपर दे के आता है तो ये Cut off सर कितना जाएगा Cut off है ना, इसके बारे में बहुत यूजुअल सवाल बना पूछते हैं बच्चे, ठीक है। तो पहले तो बात वो क्लेम वाले सवाल का मैं एक अनदर वीडियो इंशाल्लाह कल आपको दे दूंगा, ठीक है, जो कौन-कौन से सवाल आप क्लेम कर सकते हैं, क्योंकि उसका भी लास्ट डेट ना शायद 4 तारीख है ना, 4 तारीख को है लास्ट डेट ना, तो अभी है हमारे पास टाइम, तो बड़ा आराम से आप क्लेम कर सकते हैं। तो मैं पूरा लिस्ट दे दूंगा, क्योंकि उसमें ना एक वेरिफिकेशन भी चाहिए होता है ना, प्रूफ देना पड़ता है कि आप किस हैसियत से क्लेम कर रहे हो। देखिए मैथ का तो फिक्स है, बच्चे घबराए हुए हैं कि सर ये मैथ के आंसर इतने गलत क्यों आ रहे हैं, तो आप घबराएं नहीं, बिल्कुल मैथ के आंसर्स बहुत सारे गलत दे रखे हैं। मुझे तो जहाँ तक लगता है कि उन पता नहीं क्या <laughs> सोच के क्या करके उन्होंने Answer key डाले हैं। तो सेट सी था मेरे पास, तो सेट सी के हिसाब से Answer key तो एकदम गलत आ रहा है, ठीक है। तो आप घबराएं नहीं, ठीक है, मैं आपको क्लेम वाले सारे दे दूंगा। और अपने इनफैक्ट अपने हिसाब से जो आंसर था, हम लोगों ने Answer key बनाया था पूरा, हमारी जो टीम है AMU Booster की टीम थी ना, उन्होंने Answer key बनाया था। Answer key मैं रिलीज़ करने वाला था आज ही 1-2 बजे के करीब, उतने देर में ना AMU का ही Answer key आ गया। तो मैंने कहा कि यार फिर AMU का Answer key आ गया तो बच्चा उस AMU के Answer key से ही मिलाएगा, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए ना मैं आपको ना ज़रा Cut off के बारे में बताता हूँ ना कि AMU B. Tech का जो Cut off है वो क्या जाएगा ना इस साल के हिसाब से। तो पहले तो आपको उम्मीद करते हैं कि आपको Cut off का मतलब तो पता होगा ना। Cut off वो मार्क्स होता है, वो सबसे कम मार्क्स जो सबसे लास्ट रैंक वाला बंदा ऑब्टेन करता है। जैसे AMU में आपके पास 365 seats हैं और 292 seats ना General के लिए। अभी आप सारे बातें हम लोग करेंगे। तो 292 रैंक जिस बंदे की आई थी उसका मार्क्स कितना था General कैटेगरी के हिसाब से, तो वो General कैटेगरी का Cut off हो जाता है, ठीक है। अब हमारे पास दो चीज़ें हैं ना AMU में, एक तो इंटरनल और दूसरा एक्सटर्नल है ना। इंटरनल मतलब fifty percent seats are reserve for internals है ना, ये बहुत क्लियर बात है जो ऑलमोस्ट बच्चे जानते हैं, इसीलिए इतनी भीड़ रहती है हमारे 11th Entrance में कि बच्चा इंटरनल हो जाए।
ठीक है। तो, अ, इंटरनल उम्मीद है आपको पता होगा ना, इंटरनल जो AMU से ही इलेवन ट्वेल्थ किए हुए हैं ना, AMU B. Tech अगर एग्जाम दे रहे हैं, यहीं के AMU के स्कूल से अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ किया हुआ है तो आप इंटरनल हैं। और एक इंटरनल की बहुत खास बात याद रखेंगे आप, अगर कोई बंदा पास आउट करके ड्रॉप करके इंटरनल दे रहा है, मतलब पेपर दे रहा है, तो तीन ही अटेम्प्ट एप्लीकेबल होते हैं। मतलब एक बार ट्वेल्थ के साथ, एक ट्वेल्थ के जस्ट बाद, एक ट्वेल्थ के जस्ट बाद के बाद, तीन अटेम्प्ट तक ही उसका इंटर्नशिप मायने रखता है, ठीक है। तो ये बातें एक जनरल था जो बच्चों को बताना था, ठीक है। अब बात करते हैं कि सर ये जो Cut off है वो आप कैसे डिसाइड करते हो। ये मैंने पहले वाले वीडियो में बता रखा है, Cut off हम लोग ना बच्चों के मार्क्स, पेपर का लेवल है ना, ये बच्चों से पूछते हैं कि कितना आप स्कोर कर रहे हो, टॉपर्स कितने जा रहे हैं मार्क्स पे, कितने सवाल अटेम्प्ट कर पाया वो, ठीक है। और भी कुछ फैक्टर्स हैं जिस पे ये हमारा Cut off डिपेंड करता है, तो चलिए उसके तरफ हम लोग बढ़ते हैं, है ना, कि Cut off कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि अभी जो AMU B. Tech का Cut off, क्योंकि ना ये हवा में बातें नहीं करता हूँ मैं यार, मैं एनालिसिस के हिसाब से बात करता हूँ, मैं फैक्ट के हिसाब से बात करता हूँ, मैं प्रीवियस रिकॉर्ड के हिसाब से बात करता हूँ, ठीक है। तो इसलिए, अ, बच्चे काफ़ी लाइक भी कर रहे हैं हमारे Cut off के हिसाब से जो हम प्रिडिक्शन कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो प्रिडिक्शन ऑलमोस्ट सही जाते हैं, ठीक है। तो इस साल भी मैं कुछ प्रिडिक्शन करने वाला हूँ AMU B. Tech के Cut off को लेकर। तो पहले तो हम लोग जानते हैं कुछ फैक्टर्स है ना, ये Cut off जो है वो किन फैक्टर्स पे डिपेंड कर रहा है अभी के माहौल के हिसाब से। तो चलिए ना, अ, जाते हैं है ना अपने स्क्रीन पे। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि है ना expected Cut off ना, ये एग्जैक्ट Cut off नहीं, एक्सपेक्टेड है ना। एक्सपेक्टेड यानी क्या जा सकता है Cut off, उसका क्या डिसाइडिंग फैक्टर हो सकता है। जैसा कि मैंने बताया कि क्या बच्चे कितने मार्क्स स्कोर कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है ना। जैसे भाई जो हमारे पता है कि भाई ये वीक बच्चा है, एवरेज बच्चा है, ये कितना मार्क्स स्कोर करके आ रहा है, टॉपर कितना स्कोर करके आ रहा है, ठीक है। तो उस हिसाब से हम लोग जज करते हैं, हाँ यार ये एक एवरेज बंदा ये सवाल नहीं करके आ सकता है, ये सवाल आपको एनसीईआरटी से एग्जैक्टली कॉपीड होके आया है, या इतने सवाल इसमें कर सकता है, पेपर का लेवल कैसा था, है ना। तो पहला वाज कि हम लोग ना ये डिसाइड करते हैं कि भाई ब-, बच्चा स्कोर क्या कर रहा है। उसके बाद वी विल सी कि पेपर का लेवल कैसा है ना, कि पेपर लास्ट ईयर के हिसाब से थोड़ा हार्डर था और लेंदियर, लास्ट ईयर भी पेपर लेंदियर आया था, ठीक है, 2018 में भी ऐसे ही था। तो ये आप अगर इस पेपर को देखेंगे तो 2018 और 19 लास्ट दो साल के पेपर के एकदम पैटर्न पे चल रहा है चीज़ें, ठीक है। अच्छा, एक बड़ी खास बात जो इस साल हुआ है जो कि पेपर का Cut off को थोड़ा डिक्रीज कर सकता है, वो है नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स जो अपीयर्ड हुए हैं। टोटल पे जो एस्पिरेंट्स ने फॉर्म जो भरा था वो करीबन 16,261 बच्चों ने फॉर्म भरा था, और जिसमें से 7,285 बच्चे ही सिर्फ एग्जाम देने आए थे, जो कि ऑलमोस्ट 45% है। मतलब 55% स्टूडेंट्स ऐसे थे जो एग्जाम देने आए ही नहीं। हो सकता है फैक्टर कि बहुत सारे लोगों ने कहीं एडमिशन ले लिया होगा, या फिर, अ, ये लॉकडाउन में उन्होंने पढ़ाई नहीं की होगी, है ना। जैसे एक दो बच्चों से मेरी बात हुई कि आप लोगों ने पेपर नहीं दिया सर, तो सर लॉकडाउन के थ्रू हम लोग ना पढ़ाई नहीं कर पाए, बेसिकली ना उनका स्टडी से डिसकंटिन्यूटी हो गई, है ना। तो ये भी एक फैक्टर है कि बहुत सारे बच्चों का जो बीच में ना टीचर से जो कॉन्टैक्ट होते हैं, भाई आप अगर कोचिंग में जाके, अ, तैयारी कर रहे हैं या फिर अपने स्टडीज से रेगुलर हैं, है ना, तो उसका एक, अ, अच्छा आ, क्या प्रभाव पड़ता है ना, इम्पैक्ट पड़ता है कि आपका ना आप पेपर से या स्टडी से आप लगे हुए हैं तो आपके मार्क्स ज़्यादा आने के चांसेस हैं। तो एक तो आपने यही हुआ ना, एक लॉकडाउन भी एक फैक्टर होगा इस साल के पेपर के लिए, इस साल के Cut off के लिए बेसिकली, है ना। अच्छा, यहाँ पे मैंने एक बात लिखी है कि यूजुअली जो है ना AMU में जो बच्चे फॉर्म भरते हैं वो करीबन छब्बीस हज़ार के बच्चे फॉर्म भरते थे दो हज़ार सत्रह में, अठारह में ऐसे भरते थे, लेकिन उन्नीस में एकदम ड्रास्टिक आया। उन्नीस में भी बहुत कम बच्चे भरे, इस साल भी बहुत कम बच्चों ने फॉर्म भरा था, सोलह हज़ार के करीब बच्चों ने फॉर्म भरा था। तो नंबर ऑफ जो एप्लीकेंट्स है वो हमारा डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये भी एक फैक्टर होगा कि जब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम बैठेंगे तो Cut off जाने के भी कम चांसेस है, है ना, क्योंकि कंपटीशन कम हो जाएगा हमारे पास। तो एक पांचवा फैक्टर भी डिपेंड करता है, that is number of seats. Seats कितने हैं ना, जितनी पब्लिक है, है ना, सीट रेशियो कितना, कितने पब्लिक बैठ रही है और कितने सीट्स हमारे पास अवेलेबल है। जैसे कि सबको पता कि इंटरनल्स के लिए हमारे पास ना फिफ्टी परसेंट सीट्स रिजर्व्ड है, तो टोटल सीट्स ना थ्री सिक्सटी फाइव, अगर आप काउंट करेंगे तो ये टोटल थ्री सिक्सटी फाइव निकल के आएगा। तो हमारे AMU B. Tech में ये सात इंजीनियरिंग है ना, chemical engineering, civil engineering, computer engineering, electrical engineering, electronics engineering, mechanical engineering and petrochemical engineering. उन सब के करस्पॉन्डिंग कितने कितने सीट्स है, सबसे ज़्यादा मैकेनिकल में दिख लेगा, है ना, क्योंकि मैंने AMU से ही अपना B.Tech और एम टेक किया है तो हमें ज़्यादा पता है ना, मेरा इलेक्ट्रिकल ब्रांच से ही था, ठीक है। तो मैकेनिकल में दो, दो सेक्शन बनते हैं ना, तो उसमें सीट्स ज़्यादा है मैकेनिकल में, ठीक है। तो टोटल 365 सीट्स है, उसमें से 50% seats are reserve for our internals, यानी 180 के करीब जो सीट है वो इंटरनल बंदा लेके चला जाएगा। तो इसलिए एक्सटर्नल में कंपटीशन बहुत टफ हो जाता है, है ना। आई बेट हेयर ना, मैंने यहाँ का जो AMU का एलेवंथ Entrance निकाला था एज एन एक्सटर्नल निकाला था, ठीक है। तो यहाँ कहते हैं कि अगर आपने AMU का पेपर एज एन एक्सटर्नल अगर कम्पीट किया तो आपने सच में कुछ ना कुछ काबिलियत है, क्योंकि जब सीट रेशियो आप निकालेंगे ना एक्सटर्नल का तो बहुत ज़्यादा निकल के आता है, ठीक है। अच्छा, एक जनरल इन्फॉर्मेशन जो मेरे को बताना है कि आपके ना बोर्ड्स में 50% मार्क्स होने चाहिए English, physics, chemistry and mathematics को मिला के प्लस टू में, है ना, ट्वेल्थ में, तभी जाके आप AMU, मान लीजिए आपने Cut off पार भी करके आपका लिस्ट में नाम भी आ गया, लेकिन आपने 50, ऐसे केसेस हमने देखे हैं कि बोर्ड्स में मार्क्स ही उनके कम आ रहे हैं पचास परसेंट से, तो उनका सिलेक्शन रुक जाएगा दोस्त। या फिर आप अगर डिप्लोमा के थ्रू आ रहे हैं तो डिप्लोमा में आपको भी एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपका एग्रीगेट होना चाहिए, ठीक है। एक बहुत खास बात जो इस बार हुआ था कि 10 अगस्त के करीब AMU ने एक नोटिस निकाला था, जहां पे AMU में एक और ब्रांच ना, अपने B.Tech में एक और ब्रांच ऐड हुआ था food technology करके, इसलिए 10 इसके करीब फिर से AMU का फॉर्म एक बार ओपन हुआ था। पहली बार ऐसा हिस्ट्री में हुआ कि दो बार फॉर्म भरने के लिए मौका मिला था, है ना, कि आप फिर से फॉर्म भर सकते थे AMU का। तो इसने सारा विंडो ओपन किया था, खासकर इसके लिए नहीं, सारे ऑल अदर कोर्सेज के लिए भी आपके फॉर्म अप्लीकेबल थे कि फिर से आप फॉर्म भर सकते थे। तो ये बेसिकली ना ये एक और ब्रांच हमारे AMU में ऐड हुआ है, that is food technology. अब उसमें सीट्स कितना है ये तो मेरे को पता नहीं एग्जैक्ट, क्योंकि उन्होंने बताया नहीं है, फिर भी मेरे ख्याल से कम ही सीट्स होगा, दस बीस ही सीट होगा, उससे ज़्यादा नहीं सीट हो सकता है। तो ये तो हमारे पूरा नंबर ऑफ सीट्स का एक जायज़ा हो गया कि कितने सीट्स हैं हमारे AMU में।
अब बात करते हैं सर कि जो Cut off है ना कुछ ना सीट्स, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आपके General के लिए ना 292 सीट्स हैं, तो सर बाकी सीट्स कहाँ जाता है? तो बाकी सीट्स ना आपके स्पेशल कैटेगरी वाले बच्चे ले जाते हैं, है ना। जैसे हमारे पास AMU में ये सब कैटेगरीज काम करते हैं, एक तो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, फिर बैकवर्ड क्लासेस, है ना। अच्छा, चिल्ड्रन ऑफ यूनिवर्सिटी एम्प्लॉय, ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है CE कोटा ना, ये जो बेसिकली स्पेशल कैटेगरी है, अक्सर बच्चे पूछते हैं ना CE और CA का कितना जाएगा सर। तो child of, uh, children of university employees के एक अलग नंबर ऑफ सीट्स डिफाइंड है, AMU 11th Entrance में भी ये चीज़ है, AMU B.Tech में भी है, ठीक है। चिल्ड्रन ऑफ एलुमनाई जो यहीं से पढ़ के गए हैं उनके बाल बच्चों के लिए भी सर्टेन सीट्स यहाँ पे फिक्स्ड है, ठीक है। एक सीजी कोटा होता है, एक, अ, आपके पास DS कोटा भी होता है ना, डिस्टेंस स्टेट कहते हैं ना, जो मतलब एम, आप ऐसा समझ लीजिए यूपी या यूपी से लगे हुए स्टेट्स को, जो बाउंड्री से हट लगे हुए स्टेट्स को छोड़ दिया जाए तो सारे स्टेट्स ना DS में काउंट किए जाते हैं। और पीएच तो सब जानते हैं ना, फिजिकली हैंडीकैप्ड, और एक एनसीसी कैडेट का भी हमारे पास कोटा होता है। अच्छा, ये कि स्पोर्ट्स पर्सन ना कहते हैं ना, आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन अगर आपके पास है, है ना, तो उसके लिए भी सर्टेन सीट्स हैं हमारे AMU में, ठीक है। और आउटस्टैंडिंग डिबेटर या आपके पास कुछ टैलेंट है तो उसका डीआर कोड है बेसिकली, और कुछ नहीं। अच्छा, आर्म फोर्सेस के हिसाब से भी हमारे पास AMU के, अ, B.Tech में भी सीट्स, अभी मैं आ रहा हूँ कि कितने कितने सीट्स इन कैटेगरी के हिसाब से है, ठीक है। तो अच्छा, ये कुछ जनरल बातें हैं जो मैंने आपको ऑब्वियस सी बात है AMU की ही साइट से जो AMU का फॉर्म आप गाइड टू एडमिशन निकालते हैं ना, उसमें ये सब बातें दे रखी हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैं आता हूँ अपने, अ, 2017 में मैंने आप लोग के लिए एक मेहनत किया था। मैंने अपने Facebook page AMU Booster का एक हमारे Facebook पेज है, तो वहाँ पे मैंने पूरी एक एनालिसिस की थी ना कि उस वक्त जो कितने वेटिंग निकालते हैं वो लोग, कितने सीट्स हैं। तो ये सीट्स के बारे में तो बता दिया, ये सीट्स अभी बढ़ जाएंगे ना, कोई करीबन जो भी food technology का जो नंबर ऑफ सीट्स है वो इसमें और ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया था, General कैटेगरी में उन्होंने जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स सिलेक्टेड दिखाए थे that was 292। तो इस बार भी 292 ही सीट्स दिखाएंगे वो General के हिसाब से। अच्छा, वेटिंग जो आई थी वो 1 से लेकर 750 तक गई थी, ठीक है। अब जो हमारे वक्त में वेटिंग था, मैं हमारे वक्त मतलब 2009 में जब यहाँ पे AMU में आया, उस वक्त वेटिंग्स बहुत क्लियर हुआ करती थी, मतलब करीबन 450-500 वेटिंग तक क्लियर हो जाया करती थी। वो धीरे धीरे करके ग्रेजुअली डिक्रीज होने लगा, कम वेटिंग क्लियर होने लगी। लेकिन लास्ट ईयर कितनी वेटिंग क्लियर हुआ है ना, अभी वीडियो में बने रहे तो मैं आपको बताऊंगा लास्ट ईयर कितनी वेटिंग आपका क्लियर हुआ है। अब बात करते हैं कि सर, अ, 150 वेटिंग, मतलब आप कुछ बच्चे ना, अ, जो, जो मान लीजिए एग्जाम कहीं ना कहीं एडमिशन ले लिए हैं, वो, वो एग्जाम देने नहीं आए। वैसे मेरे को मेरा प्रिडिक्शन इस साल वेटिंग ना कम क्लियर होगा, क्योंकि बच्चे कम बैठे हैं और वही बच्चा बैठा है जो इंटरेस्ट रखता है कि हमें AMU में ही एडमिशन लेना है, ठीक है। तो वेटिंग के कम क्लियर होने के चांसेस हैं, क्योंकि वो बंदा वही जो इंटरेस्टेड है AMU में लेने के एडमिशन, वही एग्जाम दिया होगा, ठीक है। पहले क्या होता था, आपने आईआईटी का भी दिया, आपने एनआईटी सॉरी जो कि आईआईटी मेंस है उसका भी दिया, तो ये सब एग्जाम्स के सारे काउंसलिंग साथ में चलता है। तो कुछ बच्चा यहाँ भी AMU में भी सिलेक्ट हुआ, उधर भी सिलेक्ट हुआ, तो कहीं ना कहीं जाकर उधर एडमिशन ले जाता है। इसलिए General कैटेगरी के बहुत सारे कम बच्चे सीट्स ले, ले पाते हैं, ठीक है। इस साल जो हुआ था वो बेसिकली ऐसा ही हुआ था कि, अ, 2019 की बात कर रहा हूँ, करीबन 365 सीट में से 160 ही सीट जो सेलेक्टेड बच्चे थे उन्होंने फिल किया था। मतलब जि-, जितने बच्चे सी ए सी वगैरह सब मिला लें अगर हम, तो 160 बच्चों ने ही सिर्फ कंफर्म जाके वहाँ पे रिपोर्ट किया था, है ना, मेन सिलेक्टेड लिस्ट में से। तो बाकी जो इतने सीट्स हैं ना वो वेटिंग वालों से क्लियर हुआ था, ठीक है। तो उम्मीद है इस बार भी ऐसा हो, ठीक है, लेकिन कम चांस है क्योंकि मोस्टली बच्चे जो इंटरेस्टेड है उन्होंने ही सिर्फ AMU का B.Tech का पेपर दिया है। अच्छा, अब आते हैं नंबर ऑफ सीट्स के हिसाब से। सॉरी, सी कैटेगरी में ना 33 सीट्स हैं और वेटिंग शुरू हो जाता है 34 से 125 तक, मतलब करीबन इतने वेटिंग से 90 के करीब ना स्टूडेंट्स को वेटिंग लेके चलते हैं, ठीक है। कि अगर सी कैटेगरी और same goes for C A, C A में 24, B C and backward classes में 4 सीट है, एस सी में 2 सीट है, डी एस कोटा मैंने बताया था ना डिस्टेंस स्टेट का कोटा, उसमें 6 सीट्स हैं, एन सी ना एन सी सी कैडेट वाला जो है उसमें 2 सीट है, और ये सी एफ ना चाइल्ड ऑफ आर्म फोर्सेज वाले उसमें 1 सीट है। तो ये सब सीट्स ना इनके लिए फिक्स्ड है। तो 365 प्लस दिस आप काउंट करके देख लो। कुछ सीट्स स्पोर्ट्स पर्सन के लिए भी फिक्स होते हैं, ठीक है। अच्छा, एक बहुत खास बात जो बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं, सर मेरे पास इंटरनल कोटा भी है और सी कोटा भी है, आप बताइए कितना Cut off जाएगा। तो उनके लिए मैं एक जनरल बात बता दूँ कि इंटरनल का Cut off अलग होता है, सी का Cut off अलग होता है। मतलब अगर मान लीजिए आपने 45 मार्क्स लाए और 45 मार्क्स ला के आप इंटरनल का भी Cut off पार कर रहे हैं और सीई का भी Cut off पार कर रहे हैं, तो आपका नाम इंटरनल में भी काउंट होगा, आपका नाम सीई में भी काउंट होगा। अब आपकी मर्जी है कि आप इंटरनल के थ्रू आपको कौन सा ब्रांच मिल रहा है और सीई कैटेगरी के थ्रू आपको कौन सा ब्रांच मिल रहा है। अब जो आप ब्रांच ऑप्ट करना चाहें उस ब्रांच में आप जाके एडमिशन ले लीजिए आप, तो आपका सी वाला सीट वो खाली रह जाएगा, कोई और बंदे को मौका मिल जाएगा। तो ये कभी ऐसा ना सोचे कि सर इंटरनल का भी, अक्सर बच्चे और मार्केट में हवा रहता है सर इंटरनल के 5-10 मार्क्स कम कर लो, सीई के 5 नंबर कम कर लो, सीए के 5 नंबर कम कर लो, ऐसा करो तो मालूम चला कि भाई 2-4 नंबर पे ही लोगों के सिलेक्शन हो जाए। ऐसा बिल्कुल नहीं है ना। तो सब लिस्ट अलग अलग निकलती है। एक बंदे का हो सकता है उसके पास सी कैटेगरी भी हो, सीए भी हो, इंटरनल भी हो, तो हो सकता है उसका तीनों में नाम है, उसके मार्क्स मान लीजिए 90 के करीब आ रहे हैं, ठीक है, तो हो सकता है सी की फर्स्ट रैंक उसको डिक्लेयर किया जाए। तो ऐसे भी ना रैंक सी के हिसाब से, सी ए के हिसाब से, हर कैटेगरी के हिसाब से रैंक भी निकाली जाती है, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी के हिसाब से रैंक वन, रैंक 1 से लेकर 292 तक जाएगा, सी कैटेगरी के हिसाब से रैंक 1 से लेकर 33 तक जाएगा, और इतने वेटिंग्स दिए जाएंगे जो कि क्लियर होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। यहाँ पे वेटिंग्स बहुत कम क्लियर होते हैं, ऑलमोस्ट जो ये बच्चे होते हैं वो AMU के ही आसपास यानी अलीगढ़ में ही रह रहे होते हैं, तो उनकी पूरी ख्वाहिश होता है कि ऑलमोस्ट वो AMU से ही पढ़े, ठीक है। मैं आऊँगा अभी उनके एग्जैक्ट वेटिंग पे। तो एक, एक ब्रीफ आइडिया मैंने दे दिया कि इन कैटेगरी के हिसाब से कितने Seats AMU में, AMU B.Tech में अवेलेबल है ना। अच्छा, एक थो-, थोड़ा एक हल्का सा ब्रीफ दे दूँ। AMU B.Tech में हमारे पास ना एक, अ, AMU का बी आर्क का भी है ना, बी आर्क में 20 सीट्स होते हैं ना, 20 सीट्स हैं, उसका एक सेपरेट एग्जाम इस बार आप लोगों ने मॉर्निंग में दिया, वैसे यूजुअली इवनिंग में पेपर होता है उसका, तो उसका, उसके बारे में अलग से बात करेंगे ना। फिलहाल हम सिर्फ AMU B.Tech Entrance के बारे में बात कर रहे हैं। तो दिस इज आवर प्रिडिक्शन. हमारे हिसाब से जो प्रिडिक्शन है 2019 का अगर हम देखेंगे तो अराउंड, अ, इंटरनल का, लास्ट ईयर की बात कर रहा हूँ मैं, लास्ट ईयर जो इंटरनल का Cut off गया था वो अराउंड 52 गया था, ठीक है, ये बिल्कुल फैक्ट डेटा है क्योंकि मेरे एक स्टूडेंट है उसका कुछ वेटिंग आया था, एक और स्टूडेंट उसका कंफर्म आया था, तो उसके मार्क्स 52 के करीब थे, है ना। एक्सटर्नल का जो Cut off गया था वो अराउंड 70 गया था, CE का जो गया था अराउंड 33। अब सोचो आप, एक बंदा इंटरनल है और एक CE वाला है, ठीक है, CE का Cut off कितना कम जा रहा है, CA का अराउंड 40 के करीब गया, ठीक है। अब 2020 का, दिस इज जस्ट प्रिडिक्शन, देखिए कोई गॉड तो नहीं हो रहा है नौज़ बिल्ला, हम लोग जो है कि हम एक प्रिडिक्शन कर सकते हैं, हो सकता है गलत भी हो सकता है, लेकिन ऑलमोस्ट जो जिस हिसाब से पेपर हुआ, सारी चीज़ें एनालाइज किया, उस हिसाब से मेरे हिसाब से जो इस साल का Cut off जो इंटरनल का जाएगा, क्योंकि पेपर थोड़ा लेंदी है, कम बच्चे भी बैठे हैं और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो मैंने आपको पहले बताया, उसके हिसाब से इस बार का जो Cut off मेरे को लग रहा है वो अराउंड 45 के करीब इंटरनल का जाएगा, इससे कम भी हो सकता है। आप प्लस माइनस टू मार्क्स मान के चलें कि दो नंबर ज़्यादा भी जा सकता है, दो नंबर कम भी जा सकता है। एक्सटर्नल का अराउंड 60 के करीब होगा। CE का बहुत क्लियर, क्योंकि बच्चे बहुत सारे हमारे पास CE वाले भी होते हैं, तो उनसे मैंने पूछा तो उनके भी उतने अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे, तो उस हिसाब से मैंने प्रिडिक्ट किया कि CE का करीबन 28 के आसपास जाएगा और CA का अराउंड 35 के हिसाब से जाएगा। अब बात करते हैं कुछ जनरल बातों की कि सर लास्ट ईयर जैसे मैंने बताया था कि कितनी वेटिंग क्लियर होते हैं, कहते हैं कि लास्ट ईयर ना करीबन 300 वेटिंग क्लियर हुई थी और एक मॉपअप राउंड भी हुआ था, मॉपअप राउंड के बारे में बता दूंगा मैं आपको। और CE में कितनी वेटिंग, 60 वेटिंग तक जाके क्लियर हुआ था, 32 जो आपके फिक्स थे है ना, ये थर्टी थ्री, सॉरी 33 के बाद ये ना 60 तक जाके क्लियर हुआ था। यानी देखिए आप 34 से 60 यानी कितने लोग हो गए, 6 और ये 6 और 40 20 26 बच्चों का जाके और फर्दर क्लियर हुआ, ठीक है। तो ये CE में क्योंकि हो सकता है वो बंदा सेम CE में ऑलरेडी जो बंदा CE वाला वो इंटरनल में भी काउंट हो चुका होगा, और CA में अराउंड 62 के करीब वेटिंग लास्ट ईयर क्लियर हुआ था। और जो फाइनल इंटरनल का Cut off, मतलब जो इंटरनल बंदा लास्ट बंदा सेलेक्ट हुआ था वेटिंग में, उसके 43 के करीब मार्क्स थे। तो आप सोचिए लास्ट ईयर का अगर हम इन जनरल Cut off की बात करें, क्योंकि मेन ये तो मेन लिस्ट का मैं नाम दे रहा हूँ, ये जो Cut off एक्सपेक्टेड बता रहा हूँ ये मेन लिस्ट में इतने के करीब होगा तो आपको मेन लिस्ट में नाम आ जाएगा। अब वो वेटिंग में आया तो वेटिंग में जाकर अगर क्लियर हुआ तो लास्ट ईयर जो इंटरनल का वेटिंग करीबन क्लियर हुआ तो 43 मार्क्स के अराउंड हुआ था, और एक्सटर्नल का जो वेटिंग का करीब क्लियर हुआ था वो 65 के अराउंड हुआ था। अच्छा, सी कैटेगरी का जो वेटिंग का बंदा था वो 22.5 मार्क्स पे सिलेक्ट हो गया था, और CA वाले का जो बंदा था वो अराउंड 30 के करीब सिलेक्ट हो गया था, ठीक है। तो ये आप सोचो इतने कम मार्क्स में भी आप AMU में सिलेक्ट हो सकते हो। तो यही बात तो बच्चों को पता नहीं होता यार कि हम इतना ही करके आ जाएं, सिलेक्टेड सिलेक्टेड सवाल ना, 10 सवाल फिजिक्स के, 10 सवाल केमिस्ट्री के, 10 सवाल मैथ के, खाली सिलेक्टेड सवाल करके आ जाओ और मेरे पास सी कोटा है, अल्हम्दुलिल्लाह हम सिलेक्टेड हो जाएंगे, ठीक है। तो ये बच्चे पता नहीं पेपर को देख के घबरा जाते हैं और क्या होता है, तो इससे घबराने का नहीं ना, सिंपल। और एक लास्ट नोट है जो मैं आपको बताना चाहूँगा, ये बहुत जनरल जो जो बातें मैंने बताई ना, बहुत कम लोग ये बात बताते हैं ना कि सर ऐसा भी होता है, तो इसलिए मैंने कहा कि मैं हर साल बच्चों को बताते जा रहा हूँ तो इस बार थोड़ा पब्लिक कर दूँ, ठीक है।
<clears throat> पब्लिक करने वाली बात क्या है? पब्लिक करने वाली बात ये बेसिकली ये है ना कि बहुत कम बच्चों को ये शायद बात पता है। मेरे को इनफैक्ट ना ये बात तो मेरे को इस साल जाके पता चला एग्जैक्ट, जब बच्चों से मैंने पूछा कि लास्ट ईयर बताओ सी वाला Cut off कितना गया था, ये चीज़ ना बच्चों से पूछ के एग्जैक्टली, क्योंकि बच्चे बहुत सारे हम लोगों से ज़्यादा बच्चे एक्टिव होते हैं Cut off को लेकर ना, कि वो सब पता रहता है और वो काउंसलिंग में बैठे रहते हैं ना, क्योंकि वेटिंग होती है उनकी, तो इंतज़ार कर रहे होते हैं कि इतनी वेटिंग क्लियर हुई, सब वो सब बातें हमें बताते हैं। क्योंकि AMU कभी ऑफिशियली ये डिक्लेयर नहीं करता। 2016-17 में उन्होंने ऑफिशियली डिक्लेयर किया था कि देखिए हमारे इतने वेटिंग इस कैटेगरी में, इतने वेटिंग इस कैटेगरी में इलेवंथ Entrance में क्लियर हुए हैं, और उनके मार्क्स भी बताया था। इनफैक्ट उस वक्त वो मार्क्स भी डिक्लेयर करते थे। हर बंदा अगर चाहे तो अपना मार्क्स, नो योर मार्क्स करके आप अपना मार्क्स पता कर सकते हैं कि AMU के आंसर की के हिसाब से जो फाइनल आंसर की जो डिलीट हुए हैं या क्लेम होने के बाद जो आंसर चेंज हुए हैं उसके हिसाब से उनके कितने मार्क्स आ रहे हैं। ये सब चीज़ें अभी चेंज हो गई हैं ना। तो अब ये नो योर मार्क्स या फिर जो AMU डिक्लेयर करता था Cut off ना, वो सब बताना बंद कर दिया इन लोगों ने। अल्लाह करे वो बताएँ तो ज़्यादा अच्छा, एक अच्छा क्लियर कट हो जाता है चीज़ों को, बच्चों को पता चल जाता है कि कितने वेटिंग हो सकती है क्लियर, है ना। तो एक फ़ायदा होता है बच्चों को समझ में आ रहा है, मान लो मेरे मेरे साढ़े चार सौ वेटिंग है, अब मेरा साढ़े चार सौ वेटिंग क्लियर नहीं हो सकता तो कहीं और एडमिशन ले लेगा, ठीक है। खामोखा AMU के काउंसलिंग के लिए इंतज़ार क्यों करेगा वो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें AMU को मेरे तरफ से एक सजेशन है, डिक्लेयर करना चाहिए ना, तो एक फ़ायदा होगा। एक ख़ास बात जो मेरे को बतानी वो यही था कि CE कैटेगरी के लिए खासकर पंद्रह परसेंट मार्क्स आपका आना बहुत ज़रूरी है। पंद्रह परसेंट ऑफ डेढ़ सौ डेढ़ सौ मार्क्स का आपका पेपर हुआ ना, पचास फिजिक्स, पचास केमिस्ट्री और पचास मैथ्स का, तो डेढ़ सौ का पंद्रह परसेंट इज ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। मतलब अगर आपके ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव मार्क्स नहीं भी आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, और मान लीजिए Cut off जो है वो मिनिमम ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव होगा CE वालों के लिए। जैसे लास्ट एक बच्चे ने बताया कि सर करीबन दस सीट जो थे वो CE में खाली चला गया, मतलब जो बच्चे CE में सिलेक्ट हो रहे थे उनके मार्क्स ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव से आ ही नहीं रहा था, तो दस सीट हो, हो सकता है General वालों को दे दें, General वाले जो भी बच्चे उनको उनके थ्रू एडमिशन हो सकता है। तो ये क्राइटेरिया है, अंदर की बात बता रहा हूँ कि फिफ्टी परसेंट सी, फिफ्टीन परसेंट आपको यानी twenty two point five marks C category के लिए आपको आना बहुत ज़रूरी है। और उम्मीद करते हैं ये सेम गोज फॉर CA के लिए भी ऐसा होगा। वैसे CA का Cut off अक्सर ना ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव से ज़्यादा ही जाता है, ठीक है। तो ये मैंने इन अ नटशेल आपको सारा Cut off के बारे में बता दिया। और एक जनरल बात जो आ, मैं अक्सर प्रिडिक्शन करता हूँ, पहले से जैसे इतने साल हो गए यार AMU में रहते हुए दस बारह साल से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, और AMU से हमारा B.Tech और एम टेक है, तो एक काफ़ी रफ आइडिया तो समझ में आ जाता है। यूजुअली मैं बता दूं कि AMU का जो इंटरनल B.Tech का जो कट हो जाता है वो अराउंड फिफ्टी जाता है। पेपर एकदम जिस लेवल का आ रहा है इसी लेवल का पेपर अगर लास्ट आप देखें तो ऑलमोस्ट सात आठ बार इसी तरह के पेपर आए हुए हैं, तो उसका अराउंड Cut off फिफ्टी जाएगा इंटरनल का, और एक्सटर्नल का अराउंड Cut off सेवेंटी फाइव के करीब जाता है ना, सेवेंटी फाइव के करीब, ये General है, ठीक है। अच्छा, ब्रांच के हिसाब से भी Cut off हो सकता है। सबसे ज़्यादा बच्चे जो ऑप्ट करते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स और कंप्यूटर साइंस ब्रांच ऑप्ट करते हैं, तो इसलिए सबसे जल्दी जो रैंक, जो अच्छे रैंक वाले वो यही प्रीफर करते हैं, तो ये ब्रांचेज जल्दी फिल होते हैं। अब इससे रिलेटेड जो भी बातें हैं हम, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है और भी मैं बातें आपको बता सकता हूँ, ठीक है।
तो ये अलग ब्रांच के हिसाब से Cut off हो सकता है आपका, तो आप घबराएं नहीं, है ना। जो भी आपका अगर सिलेक्शन हुआ है तो बहुत अच्छी बात है। तो ये मैं एक जनरल बात कर रहा था कि इंटरनल का यूजुअली Cut off है ना, दैट वाज अराउंड 50, और एक्सटर्नल का यूजुअली Cut off अराउंड 75 जाता है। 2017 में बस पेपर वाज वेरी ईजी, अभी तक का सबसे लास्ट 10 सालों का देखो तो बहुत आसान पेपर आया था। उस साल Cut off थोड़ा ज़्यादा गया था इंटरनल का, और एक्सटर्नल का भी बहुत ज़्यादा गया था, अराउंड 95 चला गया था एक्सटर्नल का, ठीक है। तो, अ, ऐसा हो सकता है ना, क्लियर। तो मैं एक ओवरव्यू अभी तक के लास्ट 10 सालों का आपको एक दे रखा हूँ कि इस तरह से आपका यूजुअली Cut off होता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और अपने दोस्तों में, अ, जूनियर्स में या जिसको भी शेयर कर सकते हैं, क्योंकि इससे रिलेटेड जितनी भी वीडियोस हैं मैं आपको अपलोड करता रहूँगा और क्लेम वाली वीडियो इंशाल्लाह बहुत ही जल्द अपलोड करूँगा। तो इसलिए आप ना अपना अपने हिसाब से आंसर की मिला लीजिए। अभी AMU के हिसाब से हम बहुत जल्दी अपना आंसर की आपको डिक्लेयर करेंगे कि ये इसका करेक्ट आंसर है और उसको आप क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।